गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है gyanXp के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। सुबह के आठ बज गए हैं और मैं लेकर आ गई हूं आपकी Current Affairs की क्लास। आज हम फिर डिस्कस करेंगे उन महत्वपूर्ण घटनाओं पर जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बिना किसी देरी के क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आज का, सॉरी पेन ले लेते हैं। पहला क्वेश्चन है आज का, पीएम मोदी ने किस शहर में सांसद खेल महाकुंभ के दूसरे चरण का उद्घाटन किया है? क्वेश्चन पूछ रहा है कि पीएम मोदी ने किस शहर में सांसद खेल महाकुंभ के दूसरे चरण का उद्घाटन किया है? ऑप्शन है आपके वाराणसी में, बस्ती में, कानपुर में, झांसी में। कहां पर किया है सांसद खेल महाकुंभ का उद्घाटन? बस्ती में। ओके, बस्ती जिले में किया है। ऑप्शन देख लेते हैं, सॉरी इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं जिससे और भी क्वेश्चन बन सके आपके। मोदी जी ने 18 जनवरी 2023 को उत्तर प्रदेश के बस्ती में, देखिए यही क्वेश्चन बन गया अगर जिला आपसे ना पूछा जाए कि कहां पर स्टेट दे दे, कहां पर किया है? यूपी में किया है, यूपी का ही जिला है बस्ती। कब किया है? 18 जनवरी 2023 को उत्तर प्रदेश के बस्ती में सांसद खेल महाकुंभ 22-23 के दूसरे चरण का, ये भी याद रखिएगा कौन सा इस बार चरण है, दूसरा चरण है, का उद्घाटन वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से, स्वयं नहीं आए, क्या किया उन्होंने? वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से उद्घाटन किया है। पीएम मोदी ने इस अवसर पर कहा कि खिलाड़ी प्रशिक्षण में सुधार के लिए खेल टूर्नामेंट एक सतत प्रक्रिया होनी चाहिए। किस लिए कंटिन्यू होना चाहिए? प्रशिक्षण में सुधार के लिए। यह आयोजन बस्ती जिले में बस्ती से लोकसभा सांसद कौन है? हरीश द्विवेदी जी के द्वारा 2021 से आयोजित किया जा रहा है। ये कार्यक्रम किसके द्वारा आयोजित किया जा रहा है? हरीश द्विवेदी जी के द्वारा, जो सांसद है कहाँ से? बस्ती से, इसीलिए बस्ती में आयोजित हो रहा है। अगला क्वेश्चन है, किस संस्था ने ग्रामीण स्वास्थ्य सांख्यिकी रिपोर्ट जारी की है? किस संस्था ने जारी की है ये रिपोर्ट? ऑप्शन है आपके, नीति आयोग ने जारी की है, कि भारतीय सैन्य अकादमी ने, कि एम्स ने, कि स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय। किसके द्वारा जारी की गई है? देखिए यहाँ वर्ड है स्वास्थ्य, इसे याद रखिएगा, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा ग्रामीण स्वास्थ्य सांख्यिकी रिपोर्ट जारी की गई है। थोड़ा और जान लेते हैं इसके बारे में।
केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने, देखिए ये ज़रूर याद रखिएगा, मंत्रालय किस, कौन सा मंत्रालय कौन सी रिपोर्ट जारी करता है, ये एग्ज़ाम में क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। तो ये रिपोर्ट किसने जारी की है? ये जारी की है केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने हाल ही में ग्रामीण स्वास्थ्य सांख्यिकी रिपोर्ट, ओके, प्रकाशित की है। इस रिपोर्ट के अनुसार क्या लिखा है इस रिपोर्ट में कि देश के छह हजार चौसठ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों यानी सीएचसी में आवश्यक सर्जनों और बाल रोग विशेषज्ञों की 80% से अधिक कमी है। सोचिए क्या कंडीशन है कि ये जो डॉक्टर्स हैं, सर्जन हैं, बाल रोग विशेषज्ञ हैं, इनकी 80% से ज्यादा कमी है। सोचिए आवश्यकता है और कमी है। सीएचसी क्या होते हैं? 30 बेड वाला ब्लॉक स्तरीय स्वास्थ्य सुविधा केंद्र होता है। ओके, कितने बेड वाला सीएचसी में कितने बेड होते हैं? 30 बेड होते हैं और ये ब्लॉक स्तर पर स्वास्थ्य केंद्र होता है। जो बुनियादी शल्य चिकित्सा, यहाँ पर ये ये सुविधाएँ होती हैं सीएचसी में, शल्य चिकित्सा, स्त्री रोग, बाल चिकित्सा और सामान्य चिकित्सा देखभाल प्रदान किया जाता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, किसे भारत का उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है? उप, याद रखिएगा इसमें राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? अजीत डोभाल, आप उनका नाम तो न्यूज़ में देखते ही रहते होंगे। अब उप, उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है, ये क्वेश्चन है, देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है आपका अलकेश कुमार शर्मा को, पंकज कुमार सिंह को या अजीत डोभाल। अब ये तो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं तो ये तो ऑप्शन होगा नहीं। बाकी ब्रजेश मिश्रा को किसको किया गया है? पंकज कुमार सिंह को उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है, याद रखिएगा। थोड़ा इसको डिटेल में देख लेते हैं। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के retired director general Pankaj Kumar Singh को दो वर्ष के लिए डिप्टी एनएसए नियुक्त किया गया है। देखिएगा इनके बारे में और क्या जानकारी दी गई है कि ये क्या थे। सीमा सुरक्षा बल जो आपका बीएसएफ है उसके रिटायर ये डायरेक्टर है। ओके, दो वर्ष के लिए इनको डिप्टी एनएसए बनाया गया है। कितने वर्षों के लिए? दो वर्षों के लिए। NSA national security adviser deputy NSA नियुक्त किया गया है। पंकज कुमार सिंह 1988 बैच के भारतीय पुलिस सेवा यानी आईपीएस के अधिकारी हैं, आईपीएस हैं ये। वह 31 अगस्त 2021 से 31 दिसंबर 2022 की अवधि तक बीएसएफ के उनतीसवें महानिदेशक के रूप में अपनी सेवाएँ दी है। ये सब उनकी उपलब्धियाँ हैं कि ये ये पद पर ये रह करके अब जाके इनको क्या बनाया गया है, डिप्टी एनएसए बनाया गया है। ओके, अटल बिहारी वाजपेयी के प्रधान सचिव रह चुके ब्रजेश मिश्रा को भारत का पहला राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया। पहला, पहले राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन थे? ब्रजेश मिश्रा, याद रखिएगा। और प्रेजेंट में कौन है? अजीत डोभाल, इनका नाम याद रखिएगा। एग्जाम में अक्सर पूछा जाएगा कि पहला फर्स्ट कौन बने थे और वर्तमान में कौन है। ओके, यही क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं, बाकी दूसरा तीसरा ये कोई नहीं पूछता। फर्स्ट कौन थे और वर्तमान में कौन है। अगला क्वेश्चन है, सीबी जॉर्ज को हाल ही में किस देश में अगले भारतीय राजदूत के रूप में नामित किया गया है? क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, जो सीबी जॉर्ज हैं उनको हाल ही में किस देश में अगले भारतीय राजदूत के रूप में नामित किया गया है? अब ये किस देश में भारत, अगले भारतीय राजदूत बनेंगे? ऑप्शन देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है आपका मार्शल आइलैंड्स के, गुयाना के, फिनलैंड के या नॉर्वे के। कहाँ के बनेंगे राजदूत? मार्शल आइलैंड्स में भारतीय राजदूत के रूप में ये इनको नामित किया गया है। ये मार्शल आइलैंड कहाँ है? ये आपका प्रशांत महासागर में एक द्वीप समूह है। ओके, इसके बारे में थोड़ा डिटेल दी गई है कि भारतीय विदेश मंत्रालय ने सीबी जॉर्ज को समवर्ती आधार पर, किसने विदेश मंत्रालय नियुक्त कर रहा है, याद रखिएगा, मार्शल आइलैंड्स में अगले भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया है। ओके, सीबी जॉर्ज उन्नीस सौ तिरानवे बैच के भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी हैं। ओके, सीबी जॉर्ज वर्तमान में जापान में भारत के राजदूत हैं। देखिए वर्तमान में क्या है, भारत के राजदूत हैं प्रेजेंट में। अब इनको क्या किया गया, मार्शल आइलैंड में अगला भारतीय राजदूत बनाकर भेजा जाएगा। उन्हें टोक्यो में निवास के साथ मार्शल आइलैंड में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। ये टोक्यो में ही निवास करेंगे, इसके साथ ही क्या है, मार्शल आइलैंड के ये राजदूत भी रहेंगे। मार्शल आइलैंड्स हवाई और फिलीपींस के बीच, याद रखिएगा जो मार्शल आइलैंड है वह कहाँ पर है, मैप में आप देख लीजिएगा एटलस में, हवाई और फिलीपींस के बीच में मध्य प्रशांत सागर में स्थित देश है। अब ये भी आज क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो मार्शल आइलैंड है न्यूज में आया है, तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कहाँ पर स्थित है, तो मध्य प्रशांत महासागर में स्थित है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत, ये मैंने कल बताया था कि भारत इस बार जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है, कब से कब तक? एक दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक भारत जी ट्वेंटी का अध्यक्ष है। तो अध्यक्ष रहते हुए अध्यक्षता के तहत पहली हेल्थ पहली हेल्थ वर्किंग ग्रुप मीटिंग का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? क्वेश्चन समझ गए? भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत पहली हेल्थ वर्किंग ग्रुप मीटिंग का आयोजन वो किस शहर में किया जा रहा है, ये पूछा जा रहा है। ऑप्शन देख लेते हैं, गुवाहाटी में, अहमदाबाद में, श्रीनगर में या तिरुवनंतपुरम में। कहाँ पर हो रही है ये मीटिंग? ये मीटिंग हो रही है तिरुवनंतपुरम में, याद रखिएगा। थोड़ा और जान लेते हैं इसके बारे में। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत पहली स्वास्थ्य कार्य समूह की बैठक health working group meeting Thiruvananthapuram Kerala में आयोजित की जा रही है। शहर की जगह अगर राज्य पूछता किस राज्य में आयोजित की जा रही है तो केरल में। किस शहर में आयोजित की जा रही है? तिरुवनंतपुरम में। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण राज्य मंत्री कौन है? भारती प्रवीण पवार। और केंद्रीय विदेश राज्य मंत्री कौन है? वी मुरलीधरन ने उद्घाटन समारोह में मुख्य भाषण दिया। ओके, इस तीन दिवसीय, ये मीटिंग तीन दिन चलेगी, इस तीन दिवसीय बैठक का जो मुख्य फोकस है वो किस पर रहेगा? स्वास्थ्य आपात स्थितियों की रोकथाम, ओके, फार्मास्यूटिकल क्षेत्र में सहयोग और यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज के लिए डिजिटल हेल्थ इनोवेशन पर होगा। ये जो मीटिंग होगी इसका फोकस किस पे मेनली होगा? डिजिटल हेल्थ इनोवेशन पर। अगला क्वेश्चन है, किस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक ने किसान पुष्पक योजना, योजना जरूर याद रखिएगा, बहुत पूछा जाता है, किसान पुष्पक योजना के तहत गरुड़ एरोस्पेस के साथ भागीदारी की है। किस क्वेश्चन पूछा जा रहा है, किस सार्वजनिक बैंक ने किसके साथ भागीदारी की है? गरुड़ एरोस्पेस के साथ। किस योजना के तहत? किसान पुष्पक योजना के तहत। ओके, कौन सा बैंक है देख लेते हैं। Union Bank of India, State Bank of India, Reserve Bank of India या बैंक ऑफ बड़ौदा। कौन सा बैंक है ये? ये है आपका यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, जो गरुड़ एरोस्पेस के साथ भागीदारी कर रहा है किसान पुष्पक योजना के तहत। थोड़ा और डिटेल में समझ लेते हैं इसको।
चेन्नई के ड्रोन स्टार्टअप गरुड़ एरोस्पेस, नाम याद रखिएगा, ने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ साझेदारी की है। किस लिए की है? क्योंकि 150 गरुड़ कृषि किसान ड्रोन को किसान पुष्पक योजना के तहत ऋण के लिए स्वीकृति मिली है। ये जो बैंक है किसानों को ऋण देगा। किस लिए ऋण देगा? ताकि वो ड्रोन ले सके। ड्रोन किस लिए? किसान क्या करेंगे ड्रोन का? ड्रोन से वो अपने खेतों में क्या करेंगे, जैसे बीज छिड़काएंगे, कीटनाशक है, ये सब चीजें जब ड्रोन के थ्रू उनके खेतों में छिड़की जाएंगी तो बहुत काम बहुत फास्ट होगा और बहुत इजीली होगा। ओके, इसीलिए ये योजना चलाई जा रही है। के तहत ऋण के लिए स्वीकृति मिली है। ड्रोन ऋण से, ड्रोन ऋण से क्या होगा? किसानों को फसल उत्पादन के लिए भूमि रिकॉर्ड संचालन और उर्वरकों, रसायनों और कीटनाशकों के छिड़काव में मदद मिलेगी। ओके, ड्रोन से क्या करेंगे? छिड़काव करेंगे इन सब चीजों का, और ड्रोन से काफी इजीली हो जाएगा। एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम 150 ड्रोन अनुप्रयोगों का वित्त पोषण करती है। कौन सी स्कीम करती है वित्त पोषण? एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम, नाम इसका याद रखिएगा, जो किसान समुदाय को लाभान्वित करेगी और 150 कुशल पायलट बनाएगी जो उद्यमी बनने के लिए संलग्न होंगे। कुशल पायलट बनाएगी जो ड्रोन को अच्छे से चला सके। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने केंद्र को पलायन अल्पसंख्यक का दर्जा देने का सुझाव दिया है? किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के जो सरकार है उसने कहा है केंद्र से कि आप पलायन अल्पसंख्यक का दर्जा दीजिए। किसको दीजिए? उन हिंदुओं को दीजिए जो, जो जम्मू कश्मीर से, लद्दाख से माइग्रेट होकर के, प्रवास करके दिल्ली में रह रहे हैं, किसी भी कारण से वो माइग्रेट होकर दिल्ली में रह रहे हैं, उनको दर्जा दीजिए पलायन अल्पसंख्यक का। अल्पसंख्यक का दर्जा देने से क्या हो-, होता है कि उस समुदाय को थोड़ी सी सुविधाएं मिल जाती है, प्रियोरिटी मिल जाती है। तो किस राज्य ने ये केंद्र से ये सुझाव दिया है कि आप पलायन अल्पसंख्यक घोषित करिए उन लोगों को? देख लेते हैं, ऑप्शन है आपके दिल्ली, पुडुचेरी, गोवा, सिक्किम। तो ये सुझाव दिया है पलायन अल्पसंख्यक का दिल्ली की सरकार। कौन है वहां पर? केजरीवाल। ओके, केजरीवाल सरकार द्वारा यह सुझाव दिया गया है।
दिल्ली सरकार ने सुझाव दिया है कि केंद्र हिंदुओं को पलायन अल्पसंख्यक का दर्जा दे सकता है जो जम्मू कश्मीर या लद्दाख जैसे स्थानों से राष्ट्रीय राजधानी में चले गए हैं। माइग्रेट करके, प्रवास करके कहाँ से आए हैं? जम्मू कश्मीर और लद्दाख से आए हैं। कहाँ पर? दिल्ली में आकर जो रह रहे हैं उनको अल्पसंख्यक पलायन अल्पसंख्यक का दर्जा दिया जाए, ये कहा कहा है दिल्ली सरकार ने। एक चीज यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जम्मू कश्मीर और लद्दाख अभी हाल ही में 2019 में ये दो अलग अलग केंद्र शासित प्रदेश बने हैं। पहले आप लोगों को पता है जम्मू कश्मीर एक राज्य था। ओके, 2019 के पहले क्या था? जम्मू कश्मीर एक राज्य था। जम्मू कश्मीर को राज्य से क्या किया गया? दो यूटी में बदल गया, यानी केंद्र शासित प्रदेश। जम्मू कश्मीर को तोड़कर क्या किया गया? दो यूटी केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। क्या क्या नाम? एक तो जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश, दूसरा लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश। ओके, तो ये कब जम्मू कश्मीर राज्य कब दो केंद्र शासित प्रदेशों में बटा? डेट याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है, 31 अक्टूबर, क्योंकि जो लास्ट का पुनर्गठन है यही था, जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019। इसके पहले तो तेलंगाना वाला था 2014 में बना था, लेकिन लेटेस्ट वाला क्या है 2019 में जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019, इसीलिए एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। 31 अक्टूबर को जम्मू कश्मीर राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया गया। 31 अक्टूबर को ही क्यों, ये डेट क्यों चुनी गई? क्योंकि इस दिन होता है सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्मदिन। उन्होंने भारत के एकीकरण में बहुत ज्यादा योगदान दिया था। जब भारत आजाद हुआ है तो बहुत सारे छोटे-छोटे राज्यों में राजा राजा थे बहुत सारे, ब्रिटिश इंडिया अलग था, कुछ इसी तरह बहुत छोटे जनजातीय समूह अलग था। तो सभी को एकीकृत करने में और अखंड भारत बनाने में सबसे ज्यादा योगदान किसने दिया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। तो उन्हीं की जयंती पर ये निर्णय लिया गया। इसको एकता दिवस के नाम से भी जानते हैं। याद रखिएगा, एग्जाम में दिवस बहुत पूछे जाते हैं, एकता दिवस। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में खबरों में रही पाइनएप्पल एक्सप्रेस घटना किस क्षेत्र से संबंधित है? देखिए बहुत ही थोड़ा हटकर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पाइनएप्पल एक्सप्रेस, एक्सप्रेस सुनकर आप लोगों को लग रहा होगा ये कोई ट्रेन व्रेन है। ट्रेन व्रेन कुछ नहीं है। ये क्या होता है, वायुमंडल में जो सागरों से, महासागरों से जलवाष्प, वायुमंडलों में जलवाष्प इकट्ठा हो जाती है ऐसे, जहां पर बहुत ज्यादा सघन जलवाष्प इस तरह से इकट्ठा हो जाती है तो एक नदी लगती है वायुमंडल में, क्या एक लगता है नदी चली, एक्सप्रेस चल रही है। तो वायुमंडल जो नदियां होती हैं जलवाष्प की, जलवाष्प की जो नदियां होती हैं वायुमंडल में, उनको बोलते हैं पाइनएप्पल एक्सप्रेस। और जैसे ही ये थोड़ी सी ठंडक पाती हैं वैसे ही तुरंत बारिश करा देती हैं। ज्यादातर ये कैलिफोर्निया वगैरह में होता है, तो क्या करते तुरंत बारिश हो जाती है। तो ये जो वायुमंडलीय नदियां होती हैं इन्हीं को बोलते हैं पाइनएप्पल एक्सप्रेस। तो पूछा जा रहा है क्वेश्चन कि हाल ही में जो खबरों में रहा है पाइनएप्पल एक्सप्रेस घटना किस क्षेत्र से संबंधित है? देखते हैं ऑप्शन में। एक्सप्रेस देखकर आप लोग कंफ्यूज मत हो जाइएगा। जंतु विज्ञान किस क्षेत्र से संबंधित? क्या पाइनएप्पल एक्सप्रेस जंतु विज्ञान से संबंधित है, वनस्पति विज्ञान से संबंधित है, या मौसम विज्ञान से संबंधित है, या समुद्र विज्ञान से? देखिए अब ये बारिश कराती हैं और वायुमंडल में ये वायुमंडलीय नदियां हैं, तो जाहिर सी बात है ये मौसम विज्ञान से संबंधित है। ओके, याद रखिएगा। थोड़ा और डिटेल में देख लेते हैं इनके बारे में। कैलिफोर्निया और वेस्ट कोस्ट के अन्य हिस्सों में वायुमंडलीय नदियों की एक श्रृंखला है। कहां पर? ये नाम याद रखिएगा, कैलिफोर्निया और वेस्ट कोस्ट के अन्य हिस्सों में वायुमंडलीय नदियों की एक श्रृंखला है जो वायुमंडल में लंबे संकीर्ण क्षेत्र हैं। वायुमंडल में कैसे क्षेत्र हैं? लंबे और संकीर्ण जलवाष्पों के एक नदियों की तरह लगते हैं वो जब कलेक्ट हो जाते हैं, जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के बाहर अधिकांश जलवाष्प का परिवहन करते हैं। वायुमंडलीय नदियों को पाइनएप्पल एक्सप्रेस कहा जाता है, ये बात आप याद रखिएगा। वायुमंडलीय नदियों को क्या कहा जाता है? Pineapple express. चलिए अगला क्वेश्चन है, कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में कलाशनिकोव AK two zero three assault राइफलों का निर्माण शुरू हो गया है। कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है आपका कि जो कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है वो किस राज्य में है? क्यों पूछा जा रहा है? क्योंकि यहाँ पर राइफल्स का निर्माण होना शुरू हो गया है। किन राइफल्स का नाम याद रखिएगा, राइफल्स का कलाशनिकोव AK two zero three assault राइफलों का निर्माण शुरू हो गया इस फैक्ट्री में। पूछा जा रहा है ये फैक्ट्री कहाँ पर है? ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है आपके उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। कहाँ पर है ये फैक्ट्री? ये फैक्ट्री है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश के अमेठी में ये फैक्ट्री है जहां पर ये राइफल्स का निर्माण शुरू हो गया है। इसके बारे में थोड़ा और डिटेल से देखते हैं। भारत रूस ज्वाइंट वेंचर के तहत, याद रखिएगा जो ये फैक्ट्री, ये जो राइफल्स का निर्माण हो रहा है इस फैक्ट्री में, ये किसका ज्वाइंट वेंचर है? भारत और रूस का ज्वाइंट वेंचर है। उत्तर प्रदेश के अमेठी में, अगर पूछा जाए किस राज्य में इन राइफल्स का निर्माण हो रहा है तो उत्तर प्रदेश में, और किस जिले में? अमेठी में। अमेठी के कोरवा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, देखो फैक्ट्री का नाम याद रखिएगा, किस राज्य में? उत्तर प्रदेश में। किस शहर में? अमेठी में। किस फैक्ट्री में? कोरवा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में Kalashnikov A K two zero three assault rifles, ये राइफल्स का नाम है, क्वालिटी के अनुसार उनका नाम रखा जाता है, का निर्माण शुरू हो गया है। कहा जाता है जो ए के फोर्टी सेवन है उनसे ज्यादा ये स्ट्रॉन्ग और ज्यादा अच्छे से वर्क करेंगी ये राइफल्स। रूसी सहयोगी रूसी सहयोगी रोसोबोरोनेक्सपोर्ट के महानिदेशक हैं अलेक्जेंडर मिसेव, उन्होंने इसकी पुष्टि की है कि हाँ निर्माण होना शुरू हो गया है। अमेठी में कोरवा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में 7.62 mm कलाश्निकोव AK two zero three assault राइफलों की पहले बैच का उत्पादन शुरू हो गया। इन्होंने कंफर्म कर दिया है कि राइफल्स का उत्पादन शुरू हो गया है। पीएम मोदी ने A K two zero three assault rifles की नई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का शिलान्यास किया था। ओके, अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय अमेरिकी को Martin Luther King Grand Parade special award से सम्मानित किया गया है? किस भारतीय अमेरिकी को? देखते हैं ऑप्शन में। अवार्ड से भी क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं कि ये अवार्ड किसे दिया गया है, तो इनको वो कौन से भारतीय अमेरिकी हैं जिनको Martin Luther King Grand Parade special award से सम्मानित किया गया? ऑप्शन है आपके हरमीत ढिल्लो, कृष्णा ववीलाला, रोहित खन्ना, माया अजमेरा। किसको दिया गया? ये अवार्ड दिया गया है कृष्णा ववीलाला को। याद रखिएगा, थोड़ा और डिटेल में देखते हैं इनके बारे में। प्रसिद्ध भारतीय अमेरिकी कृष्णा ववीलाला को Martin Luther King Grand Parade special award से सम्मानित किया गया है। Krishna Vavilala Foundation of India Studies, ये संस्थापक है किसके? फाउंडेशन ऑफ इंडिया स्टडीज के संस्थापक और अध्यक्ष हैं। ओके, अमेरिकी राष्ट्रपति कौन है इसमें? जो बाइडन ने हाल ही में ववी लाला को presidential life time achievement award से सम्मानित किया था। इनको पहले ये अवार्ड भी मिल चुका है, याद रखिएगा किसने दिया है? जो बाइडन ने दिया। कौन सा अवार्ड दिया है? Presidential life time achievement award. और अब इनको मिल गया है कौन सा award? Martin Luther King grand parade special award. किसको मिला है ये दोनों अवार्ड? कृष्णा ववी लाला को। इनका नाम जरूर याद रखिएगा क्योंकि ये भारत के रहने वाले हैं, इसीलिए एग्जाम में आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गया है। ये एक भारतीय अमेरिकी हैं और स्पेशली कहाँ के रहने वाले हैं? भारत के किस राज्य के? आंध्र प्रदेश के। ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि कृष्णा ववी लाला जिनको अभी Martin Luther King grand parade special award दिया गया है, वो भारत के किस राज्य के रहने वाले हैं? तो आंध्र प्रदेश के रहने वाले हैं। चलिए कुछ राष्ट्रीय Current Affairs दिए गए हैं, देख लेते हैं इनको। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा जिलाधिकारियों को excellence in governance award for district magistrate प्रदान किए जाएंगे। कह रहा है जिलाधिकारी जो हैं उनको कौन सा अवार्ड दिया जा रहा है? Excellence in governance award for district magistrate प्रदान किया जाएगा। किसके द्वारा? अमित शाह जी के द्वारा। अगली न्यूज है आपकी, उड़ीसा सरकार, सॉरी उड़ीसा सरकार ने लाभ कमाने वाली पीएसयू यानी कि पब्लिक सेक्टर की जो कंपनी होती है उड़ीसा पावर जनरेशन कॉरपोरेशन में उनचास प्रतिशत हिस्सेदारी बेचने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। क्या किया है उड़ीसा सरकार ने? एक पब्लिक सेक्टर की कंपनी है, पब्लिक सेक्टर की कंपनी यानी गवर्नमेंट कंपनी है उड़ीसा पावर जनरेशन कॉरपोरेशन, उसकी 49% हिस्सेदारी बेचने की जो प्रक्रिया है वो शुरू कर दी है। अगली न्यूज है गुजराती फिल्म कौन सी? छेलो शो के भाविन रबारी को इंटरनेशनल प्रेस अकादमी पुरस्कार जीता है।
ये गुजराती मूवी है और इसके जो एक कलाकार हैं, ये बाल कलाकार हैं, अभी टीनेज के हैं, भाविन रबारी। उनको कौन सा अवार्ड मिला है? इंटरनेशनल प्रेस अकादमी पुरस्कार इनको इस फिल्म में इनके परफॉर्मेंस के लिए दिया गया है। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल, कौन है? केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री हैं पीयूष गोयल ने राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कार 2022 के विजेताओं को सम्मानित किया है। ओके, जिसने 2022 में अच्छा काम किया है स्टार्टअप में, उनको इन्होंने सम्मानित किया है पुरस्कार देकर। अगली न्यूज है भारत और फ्रांस के बीच द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास वरुण। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पूछा जाता है कि भारत और इस देश के बीच कौन सा युद्ध अभ्यास अभी हो रहा है, तो याद रखिएगा भारत और फ्रांस के बीच कौन सा युद्ध अभ्यास होता है? वरुण का 21वां संस्करण। ओके, यानी कि 20 बार हो चुका है, इस बार कौन सा संस्करण है? 21वां संस्करण है। पश्चिमी समुद्र तट पर शुरू हुआ। ये भी पूछा जाता है कि कहाँ पर हो रहा है अभ्यास, तो पश्चिमी समुद्र तट पर हो रहा है। किन देशों के बीच? भारत और फ्रांस के बीच। क्या नाम है इस युद्ध अभ्यास का? वरुण नाम है। ये नाम बिल्कुल रट लीजिएगा। थोड़ा आर्थिक Current Affairs देखते हैं। भारत ने दिसंबर 2022 में 34.48 बिलियन अमेरिकी डॉलर का माल निर्यात किया है। ओके, भारत ने क्या किया दिसंबर 2022 में 34.48 बिलियन अमेरिकी डॉलर का निर्यात किया है, यानी सामान बेचा है, जो नवंबर के आंकड़े से सात दशमलव सात सात पांच प्रतिशत अधिक है। नवंबर से थोड़ा अधिक बेचा है, लेकिन एक साल पहले की तुलना में 12.2% कम है। कह ये रहा है कि दिसंबर में जो बेचा है भारत ने, जो निर्यात किया है, वो नवंबर की अपेक्षा तो ज्यादा बेचा है, लेकिन अगर पूरे साल का हम एनालिसिस करें तो कम बेचा है। इससे पता चलता है ना कि भारत का निर्यात और आयात कितना हो रहा है। इससे एक तरह से बैलेंस पता चलता है कि भारत का जो व्यापार है वो घाटे में चल रहा है कि पॉजिटिव चल रहा है। अगर हम आयात ज्यादा करेंगे, आयात मतलब मंगाएंगे ज्यादा, निर्यात मतलब बेचेंगे कम, तो अगर हम ज्यादा मंगा रहे हैं कम बेच रहे हैं तो घाटा हो रहा है, व्यापार घाटा। और अगर हम निर्यात ज्यादा कर रहे हैं और आयात कम कर रहे हैं, यानी कि व्यापार हमारा पॉजिटिव चल रहा है। सीमेंस ने भारत में, सीमेंस एक यूरोप की कंपनी है, भारत में मालगाड़ियों की आपूर्ति और सेवा के लिए 3 बिलियन यूरो के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। ओके, सीमेंस कंपनी द्वारा क्या किया गया, 3 बिलियन यूरो का एक बॉन्ड अनुबंध बनाया गया है, जिसमें क्या करेगा, मालगाड़ियों की आपूर्ति और सेवा के लिए अनुबंध पर हस्ताक्षर किया है।
भारत ने अप्रैल नवंबर 2022 के दौरान, ओके, 6 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक मूल्य के स्मार्टफोन का निर्यात किया है। तो ये पॉजिटिव बात है, भारत के लिए अच्छा है। जब ज्यादा निर्यात करेगा तो भारत का राजस्व बढ़ेगा, पैसा आएगा। तो अप्रैल नवंबर 2022 के बीच 6 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक मूल्य के स्मार्टफोन भारत ने निर्यात किए हैं, यानी बेचे हैं। दिसंबर 2022 में थोक मुद्रास्फीति 22 महीने के निचले स्तर 4.95% पर आ गई है, यानी थोड़ा सा मुद्रास्फीति एक तरह से महंगाई, थोक जो मुद्रास्फीति है वो निचले स्तर पर आ गई, नहीं थोड़ा सा घटी है। थोड़ा अंतरराष्ट्रीय Current Affairs देखते हैं। आठ लाख पचास हजार की गिरावट के साथ चीन की आबादी 60 साल के निचले स्तर पर गिरकर एक दशमलव चार एक अरब हो गई है। सोचिए, 60 साल के निचले स्तर पर चीन की आबादी जो है सा-, 60 साल में सबसे डाउन हुई है। कितने गिरावट के साथ? आठ लाख पचास हजार की गिरावट के साथ। अब कितनी हो गई है? एक दशमलव चार एक अरब। चाइना की आबादी, अभी भारत में जनगणना मैंने पढ़ाया था, अभी थोड़े दिनों के लिए टाल दी गई है। अब देखते हैं कि भारत में आबादी बढ़ी है कि घटी है, अगर बढ़ी है तो कितना परसेंट बढ़ी है। जैसे डेटा आएगा आप लोगों को पता चलेगा। काठमांडू से पोखरा जा रही नेपाल की यति एयरलाइंस फ्लाइट लैंडिंग से पहले क्रैश हो गई है, आप लोगों ने न्यूज में देखा होगा। जहाज पर सवार सभी यात्री मारे गए हैं। कौन सी एयरलाइंस थी वहां की, नेपाल की? यति एयरलाइंस, याद रखिएगा। कहाँ से कहाँ जा रही है, एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा जा, जा सकता है कि जो, अ, अभी नेपाल में जो क्रैश हुआ है यति एयरलाइंस, वो कहाँ से कहाँ जा रही थी? काठमांडू से पोखरा जा रही थी। ओके, अगली न्यूज है, रूस और बेलारूस ने बेलारूस के सैन्य हवाई क्षेत्रों में ओके संयुक्त सैन्य अभ्यास शुरू कर दिया है। रूस और बेलारूस के बीच सैन्य हवाई क्षेत्रों में संयुक्त सैन्य अभ्यास हो रहा है। कहां पर हो रहा है? बेलारूस में हो रहा है। कुछ स्पोर्ट्स से रिलेटेड Current Affairs है। डेनमार्क के विश्व नंबर 1 विक्टर एक्सेलसेन और जापान की अकाने यामागुची ने मलेशिया ओपन में पुरुष और महिला एकल खिताब जीत लिया है। ये एग्जाम में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि किसने क्या अवार्ड जीता है, कौन फर्स्ट आया है मलेशिया ओपन में।
ओके, कि कौन कौन जीता है? विक्टर एक्सेलसेन और अकाने यामागुची। किस देश से हैं ये भी याद रखिएगा, ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। हॉकी विश्व कप 2023 भारत और इंग्लैंड के बीच मैच गोल रहित ड्रॉ पर समाप्त हुआ है। अभी क्या चल रहा है? हॉकी विश्व कप 2023, उसमें भारत और इंग्लैंड के बीच मैच था और फिर क्या हुआ है? गोल रहित ड्रॉ पर समाप्त हो गया, ड्रॉ हो गया मैच, मतलब ना कोई जीता ना कोई हारा। याद रखिएगा किस किस के बीच हो रहा है? भारत और इंग्लैंड के बीच, और ड्रॉ पर समाप्त हो गया है। चलिए आज का Current Affairs आपका कंप्लीट हो गया है। कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो फिर मिलते हैं फिर अगली क्लास में। Thank you.